<coughs> मधु बिष्ट का सवाल है, एनएमडीसी के 600 शेयर इनके पास 125 के भाव पर, और अडानी विल्मर के शेयर हैं बहत्तर, सिक्स एट्टी फोर की प्राइस पर, क्या करना चाहिए इनको?
वहीं अगर बात की जाए विल्मार की, अदानी विल्मर की अगर बात की जाए तो थोड़ा सा स्टैगर्ड रहा है और मैं जनरली ये ग्रुप से फिलहाल अवॉइड ही करता हूँ। अगर आप देखेंगे तो दूसरे स्टॉक्स में एक बार बाउंस बैक आया है, इसमें उतना नहीं आया है। बट अगर सपोर्ट देखा जाए यहाँ पे तो जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो है 327 का, जहाँ पे प्रीवियस स्विंग लो था, तो वो आपके लिए सपोर्ट रहेगा, स्टॉप लॉस रहेगा, जिसको आप बने के रह सकते हैं। ओवरऑल स्ट्रक्चर इसका वीक है और अगर 327 के नीचे अगर जाता है तो कंफर्मेशन रहेगा फिर कि डाउन ट्रेंड में ये स्टॉक अभी भी है। तो ये काफी सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जो क्रूशियल लेवल इसके लिए जो है वो 327 का है, जो आपके लिए स्टॉप लॉस होगा।
ओके, ये राय है। अच्छा, रुपेंद्र निगम के दो सवाल हैं। एक हम लोगों ने शायद शुरू में एड्रेस किया, किसी और की क्वेरी थी एचएएल पर, इनके तो प्राइस ही 2350 का है, तो बहुत नीचे का है, तो आप होल्ड कर सकते हैं इसको। दूसरा सवाल इनका है जो लेना चाहिए, पॉलीकैब सत्ताईस सौ के प्राइस पर उन्होंने ले रखा है, टू फिफ्टी शेयर्स, पाँच साल के लिए होल्ड कर सकते हैं क्या इसको?
देखिए स्ट्रक्चर तो काफी स्ट्रांग है इसका और ट्रेंड भी अगर आप देखेंगे तो काफी हायर टॉप्स हायर बॉटम ही बन रहे हैं इसके अंदर, तो वो हिसाब से आप बने रह सकते हैं। मैं पाँच साल का प्रोजेक्शन इसके लिए नहीं दे पाऊंगा बराबर से, क्योंकि स्टॉक की लिस्टिंग जो है उसमें तीन साढ़े तीन साल की मुझे नजर आ रही है, जो मुझे एनएसई पे प्राइसेस देखने मिल रहे हैं। तो जब ज्यादा लंबी लिस्टिंग नहीं हो तो वो बेस पे अगर मैं आपको उससे ज्यादा जितनी हिस्ट्री नहीं है उससे ज्यादा अगर मैं आपको प्रोजेक्शन दूं तो मेरे एंड से वो सही नहीं रहेगा। बट ओवरऑल तो मुझे लग रहा है कि काफी अच्छा इसमें है हमारा बाई साइड में हम जो फंडामेंटल है वहां पे भी हमारा इसमें पॉजिटिव आउटलुक है, तो बिल्कुल यहाँ पे बने रह सकते हैं। अगले दो तीन साल के तो मुझे लग रही है काफी अच्छी अपसाइड जो है वो आपको यहाँ से भी देखने मिल सकती है, तो इसमें आप बने रह सकते हैं।
ओके, इसमें बने रह सकते हैं। और कुछ लोग जियो फाइनेंशियल पर सवाल पूछे, सर ये तो अभी लिस्ट ही हुआ है तो उसका तो चार्ट ही नहीं होगा अभी, तो इस पर टेक्निकल राय देना बड़ा मुश्किल है। <clears throat> अच्छा, अगला सवाल है ललित का, और इंजीनियर्स इंडिया के इनके पास इक्कीस हज़ार एक सौ तीस शेयर हैं, एक सौ अट्ठाईस रुपये नौ पैसे का भाव पड़ रहा है इनका। आरवीएनएल के छः हज़ार एक सौ तीस शेयर एक सौ सत्ताईस का भाव पड़ रहा है। एक साल का होराइजन है। पहले इंजीनियर्स इंडिया 128.09 का भाव, 157 चल रहा है अभी।
देखिए काफी अच्छा इनका मुनाफा इधर बन रहा है और मैं ये कहूँगा कि स्ट्रक्चर खराब नहीं है, मोमेंटम काफी अच्छा है। इसमें जो हमने अपने क्लाइंट्स को जो दिलवाया था सौ रुपए पे दिलवाया था और मैंने दूसरे मीडियम स्पेस पे बाय सौ रुपए पे ही दिया था। यहाँ पे अगर कहा जाए तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा प्रॉफिट बुक एक बार के लिए करना चाहिए, क्योंकि अगर मैं 2010 से एक ट्रेंड लाइन बनाऊं उसका हर्डल जो है वो उसके करीब ही आ रहा है, मतलब 170 के आसपास उसका एक हर्डल आ रहा है। तो फ्रेश ब्रेकआउट्स आपको 170 के मंथली क्लोज के ऊपर देखने मिलेंगे। स्टॉक अभी एक सौ सत्तावन अट्ठावन चल रहा है, तो रेजिस्टेंस के आसपास में आ रहा है। तो एक बार के लिए पार्ट क्वांटिटी को जो है बुक करना चाहिए, क्योंकि एक अच्छी अपसाइड ऑलरेडी हमको देखने मिल चुकी है। बाकी आप ट्रेलिंग स्टॉप इसको राइड कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें आरवीएनएल की तो मल्टीपल ब्रेकआउट्स हमको यहाँ पे देखने मिले हैं, अभी ब्रेकआउट के करीब ही ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ से मुझे काफी अच्छी एक अपसाइड नजर आ रही है। एटलीस्ट 150 160 के लेवल्स आपको देखने मिल सकते हैं।
150-60 के लेवल आरवीएनएल देखने को मिल सकते हैं। और इस बीच एक खबर भी आ रही कि शक्ति पंप्स को हरियाणा सरकार से तीन सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का एक ऑर्डर मिला है और स्टॉक आठ परसेंट भाग चुका है। गौरव, शक्ति पंप पे कोई राय आपकी?
देखिए, ओवरऑल लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बेहतरीन स्ट्रक्चर बन रहा है और ये हमारे रेडार पे हमने अपने क्लाइंट्स को भी, लॉन्ग टर्म क्लाइंट्स को भी ये दिलवाया है based on fundamentals as well as technicals. यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसके वीकली या मंथली चार्ट देखेंगे तो एक कप एंड हैंडल पैटर्न फॉर्मेशन हो रहा है। अभी जो है करंटली उसका हैंडल बन रहा है और एक बार ये सवा आठ सौ, आठ सौ तीस के मंथली क्लोज देगा तो ब्रेकआउट आपको उसका देखने मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे अगर कोई लेता है तो लॉन्ग टर्म का नजरिया हो तो ही लीजिए, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव के हिसाब से इसको नहीं लेना चाहिए।
अच्छा, वेरी क्विकली हेमंत का एक सवाल है, सिटी यूनियन बैंक दस हजार शेयर एक सौ बयालीस रुपये बीस पैसे पर।
देखिए, एक लगाड़ रहा है सिटी यूनियन बैंक का, थोड़ा अपसाइड आके फिर फिजल आउट हो जाता है। तो मुझे लग रहा है कि अगर आपका ट्रेडिंग पोजीशन वगैरह है और आपका नजरिया या तो बहुत डीप स्टॉप लॉस लेने का नहीं है तो एक बार के लिए आप इसको एग्जिट करना बेहतर होगा। सपोर्ट्स इसके जरूर है, एक सौ पाँच, एक सौ सात के सपोर्ट जरूर है, जहाँ पे दो तीन बार हमने एक अच्छी उछाल देखी है। बट ओवरऑल में स्ट्रक्चर की अगर बात की जाए तो वाव फैक्टर इसके अंदर नहीं है, तो इसमें एग्जिट के मौके देखना बेहतर होगा।
ओके, तो बहुत सारे आज हमने सवाल लेने की कोशिश की। गौरव शुक्रिया, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मज़ा आया होगा। मैं जल्दी जल्दी बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश की और ये प्रयास इसलिए था कि जब हम लोग लाइव कॉल इन लेते हैं तो उसमें कम सवाल हो पाते हैं, तो बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे गुस्सा हो जाते हैं कि मेरा सवाल कभी नहीं लेते आप। तो मैंने ये तय किया कि दो दिन हफ्ते में सोशल मीडिया क्वेश्चंस लिए जाएँ। गौरव बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और जवाब देने के लिए।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।